पुलिस ने अब्दुल मलिक को हिरासत में ले लिया है अब्दुल मलिक के बेटे पर भी शिकंजा कसा गया कई और साजिश करताओं की जांच जाली है तो सूत्रों बता रहे हैं पुल पुरा हिंसा के मामले में अब्दुल मलिक ही सबसे बड़ा और सबसे एहम साजिश करता बताया जा रहा है जिसे पुलिस ने हिरासत में ले लिया है सूत्रों के मताबिक अब्दुल मलिक ने ही मलिक बगीचा पर कब्जा किया हुआ था और वो अवैद मदर्से को संचालित करता था अब्दुल मलिक के अलावा पुलिस ने उसके बेटे पर भी शिकंजा कस्द दिया है बड़ी खबर हम आपको बता रहे है ये जो शक्स आपको दिख रहा है ये अब्दुल मलिक है और इसे पुलिस ने हिरासत में ले लिया है ये वो शक्स बताया जा रहा है जिसने इस पूरे मामले को रचा था जिसने पूरी साजिश रची थी और फिलाल पुलिस इससे दूसरे साजिश करता हो तक पहुँचने की कोशश कर रही है इसका बेटा भी इस मामले में स्तनलिप्त माना जा रहा है जो सुत्र बतार है उसके खलाब भी कड़ी कारवाई की प्लानिंग की जा रही है बड़ी बात ये है कि इसने इसे कई सालों से कब्जा करके रखा था जो मलिक का बगीचा नाम से इलाका है जहां पर ये अवैद मदर्सा चल रहा था वो दरसल इसी शक्स द्वारा कबजाई गई जमीन थी